बश्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पे आज हम इस वीडियो में गणेश चतुर्ती की चार पुरानिक एव प्रचलित कथाएं लेकर आए हैं वर्त में सुनने से दूर होंगे साड़े संकट, मिलेगा आपार सुख, ओम गणेशाय नमहा संकटी गणेश चतुर्ती वर्त करने से घर परिवार में आरही निप्तादूर होती है कई दिनों से रुके मांगलिक कार्य संपन होते हैं तथा बगवान स्री गणेश असेम सुकों की प्राप्ति कराते हैं मा की किसी भी चतुर्ती के दिन बगवान स्री गनेश की पुजा की दोरान संकटी गनेश चतुर्ती वर्थ की कथा सुनना पढ़ना जुरूरी होता है इसे सम्मंदी चार प्रचलित कथा हैं हम इस वीडियो में लेकर आए पुराने की अंपरचलीत स्री गनेश कथा के नुसार एक देवी एक देवता कई भी पुदाओं में गिरे थे तब वह मदत मांगने बगवान सीव के पास आए उस में सीव के साथ कार्तिके तथा गनेश जी भी बैठे थे देवताओं की बात सुनकर रसीव जी ने वैगनेश जी से पुछा कि तुम में से कौन देवताओं की कष्टो का निवान कर सकता है तब कार्तिके वैगनेश जी दोनों ने ही स्वेम को इस कारिये के लिए सक्सम बताया इस पर बगवान सीव ने दोनों की प्रिक्सा लेते हुए कहा कि तुम दोनों में से जो सबसे पहले प्रित्वी की प्रिकर्मा करके आएगा वही देवताओं की मदद करने जाएगा बगवान सीव के मुख से वचन सुनते ही कार्तिके अपने वहान मोर पर बैठकर प्रित्वी की प्रिकर्मा के लिए निकल गए परंतु गणेश जी सोच में पढ़ गए कि वह चुए क के उपर चड़ कर सारी प्रित्वी की प्रिकर्मा करेंगे तो इस कारिये में उसे बहुत समय लग जाएगा तभी उन्हें एक उपाय सुजणेश अपने स्तान से उठे और अपने माता-पिता की साथ बार प्रिकर्मा करके वापस वैठ गए प्रिकर्मा करके लोटने पर का स्वयम को बजेता बताने लगे तव सीव जी ने श्री गणेश से प्रित्वी की प्रिकर्मा नय करने का कान पूछा तव गणेश ने कहा माता-पिता के चरणों में ही समस्त लोग हैं यह सुनकर बगवान सीव ने गणेश जी को देताओं के संकट दूर्ट करने की आज्या चतुर्ट के दिन जो तुम्हारा पूजन करेगा और आतरी में चंद्रमा को अरग्य देगा उसके तीनों ताप यानि देहिक ताप देविक ताप इस वर्थ को करने से वरतदारी के सभी तरह के दुख दूर होंगे और उसे जीवन के वोतिक सुकों की प्राफ्ति होगी च गनेश चतूर्ती वर्त की दूसरी कथा के इनुसार एक समय की बात है राज्या और इश्चंद्र के राज्ये में एक कुमार था वे मिट्टी के बर्तन बनाता लेकिन वे कच्चे रह जाते एक पुजारी की सलापर उसने इस मश्या को दूर करने के लिए एक छोटे बालक को म संकटी चतूर्ती का दिन था उस बच्चे की मा अपने बेटे के लिए प्रेशान थी उसने गनेश जी से बेटे की कुछलतागी परातना की दूसरे दिन जब कुमार ने सुबह उठकर देखा तो आवा में उसके बर्तन तो पग गए थे लेकिन बच्चे का बाल बाका भी ही हुआ था वह डर गया और राजा के दर्वार में जाकर सारी गटना बताई इसके बाद राजा ने उस पच्चे को और उसकी मा को भुला आया और तो माने सभी तरह की विदन को दूर करने वाली संकटी चतूर्ती का वर्णन किया इस गटना के बाद से महिलाएं संतान और परिवार के सुबाग्य के लिए संकट चोत का वर्ण करतने लगी तीसरी कथा एक समय की बात है कि विश्णु बगवान का विवा लक्ष्मी जी के साथ निश्चित हो गया विवा की त्यारी होने लगी सभी देवताओं को निमंतन बेजे गए प्रंतु गणेश जी को निम खाई नहीं दे रहे तब वेवाध आपस में चर्चा करने लगए कि क्या गणेश जी को नहीं नियोता दिया या सब्कों इस बात पर आश्चरिय होने लगा तभ ही सबने विश्णु बघवान से ही इसका कांड पूछा जाये विशनु भगवान से पूछने पर उन्होंने कहा कि हमने गनेश जी के पिता भोलेनात महादेव को नोता भीजा है यदि गनेश जी अपने पिता के साथ आना चाहते हैं तो आ जाते अलग से नोता देने की कोई आशकता भी नहीं थी दूसरी बात यह है कि उनको सवामन मूंग, सवामन चावल, सवामन गी और सवामन लड़ू का भोजन तिन भर में चाहिए यदि गनेश जी नहीं आएंगी तो कोई बात नहीं दूसरे के घर जाकर इतना सारा खाना पिना अच्छा भी नहीं लगता इतनी वारता कर ही रहे थे कि किसी एक ने सुजाव दिया यदि गनेश जी आ भी जाएं तो उनको द्वारपल बनाकर बैठा देंगे कि आप घर का ध्यान रखना आप तो चुवे पर बैठकर धिरे धिरे चलोगे तो बरात से भूत पीछे रह जाओगे ये सुजाव भी सबको पसंद आ गया तो विश्न भगवान ने भी अपनी सहमती दे दी होना क्या था कि इतने में गनेश जी वहां आ गए उन्होंने समझा उजाकर घर की रकवाली करने बैठा दिया बरात चल दी तब नारज जी ने देखा कि गनेश जी तो दरवाजी पर भी बैठे हुए हैं तो वे गनेश जी के पास गए और रुकने का कान पुछा गनेश जी कहने लगे कि विश्न भगवान ने मेरा बहुत अपमान किया है नारज जी ने कहा कि आप अपनी मुशक सेना को आगे भीज दो तो वह रास्ता को देगी जिससे उनके वहां दर्ती म पढ़ेगा अब तो गनेश जी ने अपनी मुशक सेना जल्दी से आगे भीज दी और सेना ने जमीन पूली कर दी जब बरात वहां से निकली तोरतों के पहीं दर्ती में धस गए लाग कोशी से करें प्रंतु पहीं नहीं निकले सबी ने अपने अपने उपाय किये करके अच्छा नहीं किया यदि उन्हें मना कर लाया जाए तो आपका कारिया सिद्ध हो सकता है और यह संकर टल सकता है संकर बगवान ने अपने दूट नंदी को भेजा और वे गनेश जी को लेकर आए गनेश जी का आदर समान के साथ पूजन किया तब कहीं रत के पहीं न पारे करने के पहले स्री गनेश आयनमय कहकर गनेश जी की वंदना मन ही मन करने लगा देखते ही देखते खातने स्विपईयों को ठीक कर दिया तब खाती कहने लगा कि यह देखता हो आपने स्वरपर्थम गनेश जी को नहीं मनाया होगा और नहीं उनका पूजन किया होगा इसलिए तो आपके साथ यह संकट आया हम तो मुरख अज्यानी हैं फिर भी पहले गणेश जी की वो पूझते हैं उनका ध्यान करते हैं आप लोग तो देटागण हैं फिर भी आप गणेश जी को कैसे भूल जगए अब आप लोग भगवान स्री गणेश जी की जय भूल कर जाएं तो आपके सब काम बन जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा ऐसा कहते हुए बरात वहां से चल दी और विश्नु भगवान का लक्समेजी के साथ विवा संपन कराके सभी सैकुसल घर लोटाएं हेग नेश जी माराज आपने विश्नु को जैसे कारच सरी ओ ऐसे कारच सब को सिद करियो बोलोग जानन भगवान की जय हो एक नेश माराज जी जैसे आपने विश्नु और सभी देटावे काम सिद की सभी संकटों को दूर किया ऐसे ही आप सब के संकटों को दूर करना सब के काम सिद करना बोलोग जानन भगवान की जय हो चोथी वर्थ कथा सरी गिनेश चितूरती वर्थ की पुराणी कथा कि अनुसार एक बार बगवान सीव धा माता पारवती नर्मदा नदी के किनारे बैठे थे महा माता पारवती ने बगवान सीव से समय वैधित करने के लिए चोपड खेलने को कहा सीव चोपड खेलने लेगे गेले त्यार हो गए परन्तु इस खेल में हार जीत का फैसला कौन करेगा यह परसन उनके समक्स उठा तो बगवान सीव ने कुछ तिनकी एकत्रित कर उसका एक पुतला बना कर उसकी प्राण परतिष्टा कर और पुतले से कहा बेटा हम चोपड खेलना चाते हैं परन्तु हमारी हार जीत का फैसला करने वाला कोई नहीं है इसलिए तुम बताना कि हम दोनों में से कोन हारा और कोन जीता इसके बाद बगवान सीव न माता पारवती का चोपड खेल शुरू हो गया यह खेल तीन बार खेला गया और संयोग से तीनो बर माता पारवती ही जीत गई खेल सुमावत होने के बाद बालक से हार जीत का फैसला करने के लिए कहा गया तो उस बालक ने महादें को विजी बताया यह जुनकर माता पारवती क्रोधी ठो गई और क्रोध में उन्होंने बालक को लंगडा होने किचड में पड़े रहने का असराब दे दिया बालक ने माता पारवती से माफी मांगी और कहा यह मुझसे अज्ञानवस हुआ है मैंने किसी द्वेश भाव से ऐसा नहीं किया है बालक दुवारा अक्षमा मांगने पर माता ने कहा यहां गणेश पूजन के लिए नाग कर्ण्याय आएंगी उनके कहे अनुसार तुम गणेश वर्थ करो ऐसा करने से तुम मुझे प्राप्त करोगे यह कहे कर माता पारती से के साथ का लास पर वर्थ पचले गई एक वर्थ के बाद उस तान पर नाग कर्ण्याय आई तब नाग कर्ण्याय उसे स्री गणेश के वर्थ की विदी मालू करने पर उस बालक ने 21 दिन लगाता गणेश जी का वर्थ किया उसकी सरदा से गणेश जी पर्षन हुए उन्होंने बालक को मनोवांचित फल मांगने के लिए कहा उस बालक ने कहा हे विनायत मुझे इतनी सक्ति दीजी कि मैं अपने पैरों से चलकर अपनी माता पता के साथ के पास कैलास परवत पर पहुंच सकूँ और वे यह देखकर परसन हो तब बालक को वर्दान दे कर स्री गणेश अंतर ध्यान हो गए इसके बाद वह बालक कैलास परवत पर पर पुंच गया और कैलास परवत पर पुंचने की अपनी कथा उसने बगवान सीव को सुनाई चोपड़ वाले दिन से माता पारवती सिव जी से विमुख हो गई अंतेवी के रुष्ट होने पर बगवान सीव ने भी वालक के बताए अनुसार 21 दिनों तक स्री गणेश का वर्थ किया इस वर्थ के परभास से माता पारवती के मन से बगवान सीव के लिए जो नाराजगी थी वैसमाप्त हो गई तब यह वर्थ व भूब फूल और लडूहों से गणेश जी का पोजन अर्चन किया वर्थ के 21 दिन कार्थी के स्भभ माताग पारवती से मिलने आ गई उस दिन से स्री गणेश चे तुर्थी काई है वर्थ समस्त मनों काम नाव की पूर्थ करने वाला वर्थ माना जाता है इस वर्थ को करने से मनुष्य के सारे कर्ष्ट दूर होकर मनुष्य को समस्थ सुख सुविदाय प्राप्त होती है जै गनेशाय नमा है एक जिमाना जैसे आपने सब के संकटों को दुखों को हरा सब के कार्ज करें इन कथाओं को सुनने वाले कहने वाले सवी की समस्थ मनुकामना को पूर्ण क कि